Akshay Kumar आज बॉलीवुड में बॉक्स ऑफिस के बॉस हैं। एक साल में उनकी तीन से चार फिल्में रिलीज़ हो ही जाती है और हर फिल्म डेढ़ सौ करोड़ तक की कमाई करती है। लेकिन फिल्म इंडस्ट्री में एक बार दीपक तिजोरी ने Akshay Kumar को मात दे दी थी। बात 1991 की है, जब Akshay बॉलीवुड में अपने लिए मौके की तलाश कर रहे थे। उस दौरान फिल्म जो जीता वही सिकंदर के लिए फिल्म के डायरेक्टर मंसूर खान ऑडिशंस ले रहे थे। फिल्म जो जीता वही सिकंदर के लिए Akshay ने शेखर मल्होत्रा यानी कि दीपक तिजोरी वाले रोल के लिए ऑडिशन दिया था, लेकिन डायरेक्टर मंसूर खान को इस किरदार के लिए Akshay Kumar फिट नहीं लगे और उन्होंने Akshay Kumar को रिजेक्ट कर दिया था। नहीं तो 25 साल पहले ही Akshay Kumar और आमिर खान एक साथ एक फिल्म में दिख चुके होते। Akshay Kumar फिल्म से रिजेक्ट हुए और शेखर मल्होत्रा का किरदार दीपक तिजोरी को मिल गया। जिस रोल के लिए दीपक तिजोरी ने Akshay का पत्ता काटा था, वहीं दीपक फिल्म खिलाड़ी में Akshay Kumar के साथ साइड हीरो के रोल में दिखे थे। शेखर मल्होत्रा के किरदार के लिए न सिर्फ Akshay Kumar बल्कि मिलिंद सोमन को भी अप्रोच किया गया था। फिल्म के फीमेल लीड रोल के लिए आयशा जुल्का से पहले नगमा को अप्रोच किया गया था। फिल्म जो जीता वही सिकंदर साल 1992 की सुपरहिट फिल्म थी। फिल्म के गाने बेहद पॉपुलर हुए थे। आज भी इसे बॉलीवुड की यंग फिल्मों की टॉप लिस्ट में शुमार किया जाता है। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या दीपक तिजोरी के लिए मंसूर खान का Akshay Kumar को रिजेक्ट करना सही था या गलत? Akshay Kumar के बारे में आपकी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Akshay Kumar से जुड़ी और दिलचस्प खबरों के लिए सब्सक्राइब करें बॉलीवुड जंक्शन।